भारतीय इतिहास अनुसंधान परिषद आईसीएचआर ramayan में वर्णित राम सेतु की हकीकत का पता लगाने के लिए शोध अध्ययन करेगा। इसके लिए वह इसी साल अक्टूबर से दो महीने के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहा है। मान्यता के मुताबिक राम सेतु भगवान राम ने बनाया था, लेकिन इस पर विवाद रहा है कि यह कुदरती है या फिर मानव निर्मित। अब मानव संसाधन विकास मंत्रालय के तहत आने वाले आईसीएचआर राम सेतु की हकीकत जानने के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहा है। यूनेस्को से गोताखोरी लाइसेंस लेकर इस प्रोजेक्ट पर काम किया जाएगा। इसमें एएसआई और विशेषज्ञ पुरातत्वविद की मदद ली जाएगी। आईसीएचआर के चेयरमैन वाई सुदर्शन राव ने बताया कि राम सेतु पर पायलट प्रोजेक्ट में जो भी तथ्य सामने आएंगे इसका प्रकाशन किया जाएगा। उन्होंने कहा, अभी तक किसी ने राम सेतु को लेकर कोई साक्ष्य एकत्र नहीं किए हैं। इस पायलट प्रोजेक्ट में मरीन पुरातत्वविद की मदद से ठोस साक्ष्य सामने लाने की कोशिश की जाएगी, उन्होंने बताया। यह पूरा प्रोजेक्ट असम की सिलचर यूनिवर्सिटी में आर्कियोलॉजी के प्रोफेसर आलोक त्रिपाठी की देखरेख में होगा। प्रो त्रिपाठी एएसआई के निदेशक रह चुके हैं। इस पायलट प्रोजेक्ट के लिए रिसर्च स्कॉलर का चयन राष्ट्रीय स्तर पर नियुक्ति प्रक्रिया के जरिए होगा, जिन्हें जून में दो हफ्ते की ट्रेनिंग भी दी जाएगी। धार्मिक मान्यताओं के साथ साथ भाजपा का भी मानना है कि राम सेतु को भगवान श्री राम ने बनवाया था। इसी के चलते वर्ष 2007 में राम सेतु पर विवाद शुरू हुआ था, जब यूपीए सरकार ने प्रस्ताव दिया था कि सेतु समुद्रम परियोजना के लिए राम सेतु के अलावा कोई विकल्प आर्थिक तौर पर लाभदायक नहीं है। हालांकि धार्मिक और पर्यावरण कार्यकर्ता इस परियोजना का विरोध कर रहे थे। इसके बाद यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया था।